नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Khabar Box और आज के इस बुलेटिन में हम बात करेंगे दुनिया में छाए पीएम मोदी की। महाराष्ट्र चुनाव के बीच बीजेपी के घिनौने षड्यंत्र की, यूपी में खुलेआम पड़े फर्जी वोटों की, पंजाब में वोटिंग के बीच चले लात घूसों की, मणिपुर में बागी हुए बीजेपी नेताओं की, बिहार सरकार के बड़े ऐलान की। बात करेंगे पी चिदम्बरम पर भड़के सीएम बीरेन्द्र सिंह की। और बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में अखिलेश यादव भी बेईमानी पर उतर आए हैं। साथ ही रोजगार समाचार में बात करेंगे देश में कौन कौन सी सरकारी भर्तियां निकली हुई हैं और उनसे जुड़ा हुआ क्या है नया अपडेट। ये तो थी टॉप ट्रेंडिंग हेडलाइंस। चलिए अब सभी खबरों को जानते हैं विस्तार से। दुनिया में छाए मोदी, गुयाना बारबाडोस भी पीएम मोदी को करेगा सम्मान। दुनिया में पीएम मोदी का जलवा बरकरार है। गुयाना सरकार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ऑर्डर ऑफ एक्सीलेंस सम्मान देने की घोषणा की है। इसी के साथ पीएम मोदी को मिलने वाले अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों की कुल संख्या 19 हो जाएगी। गुयाना के साथ ही बारबाडोस भी पीएम मोदी को अपना शीर्ष पुरस्कार प्रदान करेगा। डोमिनिका भी कुछ दिन पहले पीएम मोदी को अपना शीर्ष पुरस्कार देने की घोषणा कर चुका है। पीएम मोदी छप्पन साल में गुयाना पहुंचने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने। कैबिनेट संघ राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली ने किया जोरदार स्वागत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन देशों की अपनी यात्रा के अंतिम चरण में गुयाना पहुंचे थे, जहां राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली समेत उनकी कैबिनेट ने पीएम मोदी का जोरदार स्वागत किया। पीएम मोदी गुयाना के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली और ग्रेनेडा के प्रधानमंत्री डिकन मिसेल के साथ कैरिकॉम शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता करेंगे। इस सम्मेलन में चौदह कैरिबियन देशों के नेता शामिल होंगे। इस दौरान राजनीतिक, आर्थिक और जलवायु परिवर्तन जैसे अहम मुद्दों पर होगी चर्चा। महाराष्ट्र चुनाव के बीच बीजेपी ने खेला घिनौना खेल, चुनाव को प्रभावित करने के लिए रच दिया बड़ा षड्यंत्र। सुप्रिया सुले पर बिटकॉइन स्कैम का लगाया गंभीर आरोप। महाराष्ट्र चुनाव के बीच बीजेपी ने एक बार फिर अपनी करतूत दिखा दी है। उन्होंने एक बार फिर मतदान को प्रभावित करने की कोशिश की है। दरअसल भाजपा ने बिटकॉइन स्कैम में सुप्रिया सुले और कांग्रेस नेता नाना पटोले का नाम लिया है। भाजपा का आरोप है कि दोनों नेताओं ने चुनाव और मतदान को प्रभावित करने के लिए विदेशी धन का इस्तेमाल किया। एनसीपी लीडर अजित पवार ने कहा कि स्कैम को लेकर ऑडियो क्लिप सामने आई है, जिसमें सुप्रिया सुले की आवाज है। हालांकि सुप्रिया और शरद पवार दोनों ने आरोपों को खारिज किया है। महाराष्ट्र की दो सौ अठासी सीटों पर हुई वोटिंग, कांग्रेस ने बीजेपी पर फर्जी वोटिंग का लगाया आरोप। वहीं सलमान खान कड़ी सुरक्षा में वोट डालने पहुंचे। कांग्रेस नेता श्रीनिवास बीवी ने शिरडी में फर्जी मतदान का आरोप लगाया। उन्होंने दावा किया कि धुले की रहने वाली लड़की ने शिरडी में मतदान किया। वहीं धुले के एक पोलिंग बूथ पर भाजपा और वंचित बहुजन अघाड़ी के कार्यकर्ताओं के बीच मारपीट हुई। इधर गैंगस्टर लॉरेंस की धमकी के बाद सलमान खान कड़ी सुरक्षा के बीच मुंबई में वोट डालने पहुंचे।
महाराष्ट्र चुनाव में बिटकॉइन घोटाले का पैसा इस्तेमाल हुआ, पूर्व आईपीएस रविंद्रनाथ पाटिल ने किया बड़ा दावा। वहीं सुप्रिया सुले बोली, यह गंदी राजनीति। महाराष्ट्र में वोटिंग से महज 12 घंटे पहले पुणे के पूर्व आईपीएस अधिकारी रविंद्रनाथ पाटिल ने आरोप लगाया कि महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में बिटकॉइन घोटाले का पैसा इस्तेमाल हो रहा है। उन्होंने कहा कि बारामती सांसद और महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष इस घोटाले में शामिल हैं। वहीं इस आरोपों के बाद बीजेपी प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने डीलर अमिताभ गुप्ता, सुप्रिया सुले, नाना पटोले की बातचीत का ऑडियो शेयर किया। उन्होंने पूछा कि डीलर जिनकी बात कर रहा है वे बड़े लोग कौन हैं? इधर बारामती से लोकसभा सांसद सुप्रिया सुले ने रविंद्रनाथ के खिलाफ शिकायत दर्ज की। साथ ही एक्स पर एक पोस्ट में लिखा कि बीजेपी गंदी राजनीति कर रही है। सुले ने सुधांशु त्रिवेदी के खिलाफ मानहानि का केस करने की चेतावनी भी दी है। अखिलेश की शिकायत पर कानपुर में दो दरोगा सस्पेंड, वहीं बीजेपी बोली बुरके की आड़ में फर्जी वोटिंग हो रही। बीते दिन यूपी की नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की वोटिंग हुई। इस दौरान यूपी में बड़ा बवाल देखने को मिला। एक तरफ अखिलेश यादव की शिकायत के बाद कानपुर में दरोगा अरुण सिंह और राकेश नादर को सस्पेंड कर दिया गया। इन पर मतदाताओं के पहचान पत्र की जाँच करने का आरोप लगा था। वहीं दूसरी तरफ भाजपा प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी ने कहा कि बुरके की आड़ में फर्जी मतदान कराने की कोशिश हो रही है। समाजवादी पार्टी चाहती है कि फर्जी मतदान हो। इसके अलावा मंझवा से सपा प्रत्याशी ज्योति बिंदी ने चुनाव आयोग से शिकायत की और कहा कि मतदाताओं को डराया धमकाया जा रहा है, उनकी पर्ची फाड़ दी गई। मणिपुर राज्य में बीजेपी सरकार पर संकट के आसार, 19 विधायक हुए बागी, कांग्रेस ने बोला हमला। मणिपुर राज्य की मौजूदा स्थिति पर सीएम ने एक मीटिंग बुलाई थी। इस मीटिंग में पार्टी के अधिकांश विधायक शामिल नहीं हुए। एनडीए के कुल तिरपन में से 27 विधायक बैठक में शामिल हुए। इसमें से 18 बीजेपी के, चार चार एनपीपी और एनपीएफ के और एक निर्दलीय विधायक थे। बैठक में बीजेपी के 19 विधायक शामिल नहीं हुए। बीजेपी के ग्रामीण विकास मंत्री युमनाम खेमचंद सिंह भी इस मीटिंग में शामिल नहीं हुए। इधर कांग्रेस ने इसको लेकर निशाना साधा है। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि मणिपुर में विधानसभा के 60 विधायक हैं, लेकिन बैठक में केवल 27 विधायक ही आए, यानी दीवार पर लिखी इबारत बिल्कुल साफ है। लेकिन क्या मणिपुर के सूत्रधार केंद्रीय गृह मंत्री इसे पढ़ रहे हैं, जिनको पीएम ने राज्य की जिम्मेदारी सौंप रखी है। पंजाब में चार सीटों पर उपचुनाव की हुई वोटिंग। मतदान के बीच पूर्व मंत्री अनिल जोशी ने छोड़ा अकाली दल, वहीं कांग्रेस साफ वर्करों में चले लात घुसे। पंजाब में बीते दिन शाम छह बजे तक उपचुनाव की वोटिंग हुई। इस बीच पूर्व मंत्री अनिल जोशी ने अकाली दल छोड़ने का ऐलान किया। जोशी ने इस्तीफे में पार्टी की मौजूदा नीतियों और कार्यशैली पर गंभीर सवाल उठाए। वहीं इस बीच डेरा बाबा नानक ने कांग्रेस में आप समर्थकों में वोटिंग को लेकर झड़प हो गई। उन्हें शांत कराने के लिए पुलिस मौके पर पहुंची। कांग्रेस सांसद सुखजिंदर सिंह रंधावा ने आरोप लगाया कि पंजाब की आप सरकार गुंडागर्दी कर रही है।
यूपी उपचुनाव में सपा ने जमकर करवाए फर्जी मतदान, बीजेपी ने लगाए बड़े आरोप। यूपी में उपचुनाव के बीच बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान यूपी बीजेपी के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने अखिलेश यादव पर जोरदार निशाना साधा। उन्होंने कहा कि चुनाव शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो रहे हैं क्योंकि बुर्का पहनकर महिलाएं फर्जी वोटिंग कर रही हैं। फर्जी मतदान करना समाजवादी पार्टी की पहचान है। गुंडई अराजकता फैलाना इनका ट्रेडमार्क है। असम के करीमगंज का नाम बदला, अब श्री भूमि नाम से जाना जाएगा। सीएम हेमंता बोले कि 100 साल पहले रविंद्रनाथ टैगोर ने यह नाम दिया था। असम के करीमगंज जिले का नाम अब श्री भूमि होगा। राज्य कैबिनेट की बैठक में इसका प्रस्ताव पास कर दिया गया है। असम के सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा ने एक्स पर इसकी जानकारी दी। उन्होंने लिखा कि सौ से ज्यादा साल पहले ही कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ने करीमगंज जिले को श्री भूमि मां लक्ष्मी की भूमि के रूप में वर्णित किया था। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार इजरायल फिलिस्तीन मंत्री को बढ़ावा देने के लिए बैरन बोइम और अवाद को मिला। साल 2023 का इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास अवार्ड डेनियल बैरन बोइम और अली अब्बू अवाद को दिया गया। इन दोनों ने संगीत, संवाद और लोगों की भागीदारी के अहिंसक साधनों के जरिए इजरायल और फिलिस्तीनी लोगों के बीच मैत्री को बढ़ावा देने के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया है। विजेताओं का चयन भारत के पूर्व सीजीआई टी एस ठाकुर की जूरी ने किया। जी ट्वेंटी में भारत चीन के बीच डायरेक्ट फ्लाइट शुरू करने पर हुई चर्चा, मानसरोवर यात्रा फिर से शुरू करने पर भी बनी बात। ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में दो दिन तक चली जी ट्वेंटी समिट का समापन हो गया है। इस दौरान भारत और चीन के विदेश मंत्रियों के बीच बातचीत हुई। इसमें दोनों देशों के बीच सीमा विवाद पर पांच साल बाद विशेष प्रतिनिधियों की बैठक बुलाने पर सहमति बनी। विदेश मंत्रालय ने बीते दिन बताया कि भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और Chinese foreign minister Wang Yi ने दोनों देशों के बीच सीधी उड़ान और कैलाश मानसरोवर यात्रा दोबारा शुरू करने पर भी चर्चा की। कोविड महामारी के बाद भी इन दोनों पर रोक लगा दी गई थी। पीएम चिदम्बरम के हमले के बाद पहली बार बोले मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह, कहा कि ताजा हिंसा के लिए चिदम्बरम जिम्मेदार, केंद्रीय मंत्री रहते उन्होंने म्यांमार के उग्रवादी गुटों से समझौता किया। मणिपुर में फिर से हिंसा का दौर शुरू होने के बाद मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह ने पहली बार बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मणिपुर में फिर से हिंसा पी चिदम्बरम की नीतियों के कारण शुरू हुई। बीरेन्द्र सिंह ने चिदम्बरम की एक पुरानी तस्वीर दिखाते हुए कहा कि मणिपुर में ताजा हिंसा म्यांमार से आए अवैध अप्रवासियों के कारण हो रही है, जो व्यापार के लिए मणिपुर आए और अब पूरे नॉर्थ ईस्ट के कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही बीरेन्द्र सिंह ने कहा कि जब चिदम्बरम यूपीए सरकार में केंद्रीय गृह मंत्री थे तब उन्होंने 12 से ज्यादा कुकी उग्रवादी ग्रुप और केंद्र राज्य सरकार के बीच एक समझौता किया था।
कश्मीर को सीधे दिल्ली से जोड़ेंगे वंदे भारत एक्सप्रेस, पीएम मोदी करेंगे उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनवरी में कश्मीर को नई दिल्ली से जोड़ने वाले वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन करेंगे। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जनवरी 2025 से राष्ट्रीय राजधानी को सीधे कश्मीर से जोड़ेगी। यह ट्रेन दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल चिनाब रेल ब्रिज से होकर गुजरेगी। रेलवे ने यूएसबीआरएल परियोजना के दो सौ बहत्तर किलोमीटर में से 255 किलोमीटर का काम पूरा कर लिया है। न तो संविधान बदलेंगे, न ही बदलने देंगे, चुनावी मुद्दों पर खुलकर बोले केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी। चुनावी मुद्दों पर बोलते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कांग्रेस का बड़ा आरोप लगाया है। चुनावी मुद्दों पर बोलते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कांग्रेस पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि पिछली बार कांग्रेस ने झूठा प्रचार किया था कि अगर बीजेपी 400 सीटें जीतेगी तो संविधान बदल दिया जाएगा। यह पूरी तरह से गलत और बेबुनियादी था। मैं स्पष्ट कर दूं कि हम ना तो संविधान बदलेंगे और ना ही किसी को बदलने देंगे और ना ही किसी की इतनी हिम्मत है कि वह संविधान को बदले, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती मामले में यह फैसला दिया है कि संविधान की मूल संरचना बनी रहेगी। सीएम नीतीश ने बिहार के नियोजित शिक्षकों को दी बड़ी गुड न्यूज, यह पोस्टेड है वही करते रहेंगे नौकरी। सीएम नीतीश ने बिहार के नियोजित शिक्षकों को दी बड़ी गुड न्यूज, जहां पोस्टेड है वहीं करते रहेंगे नौकरी। सीएम नीतीश कुमार ने बिहार के नियोजित शिक्षकों को बड़ी गुड न्यूज दे दी है। सीएम नीतीश कुमार ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि नियोजित शिक्षक जहां पोस्टेड हैं वहीं काम करते रहेंगे। बिहार सीएम का ये ऐलान शिक्षकों के ट्रांसफर को लेकर आया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि जो नियोजित शिक्षक अपने ट्रांसफर को लेकर परेशान हैं उनके लिए हम लोगों ने निर्णय लिया है, जिसके तहत नियोजित शिक्षक जिस जगह पर काम कर रहे हैं वहीं पर उनको काम मिलेगा। सीमा सड़क संगठन में चार सौ छियासठ पदों पर और एमपी में इलेक्ट्रॉनिक्स विकास निगम में एक सौ निन्यानवे पदों पर निकली वैकेंसी। वहीं बैंक ऑफ बड़ौदा में पाँच सौ बानवे पदों पर और 29 नवंबर तक आवेदन करने का सुनहरा मौका। इसके अलावा और भी सभी भर्तियों की विस्तृत जानकारी के लिए गूगल में अभी विजिट करें सरकारी job date dot com website पर। चिदम्बरम के खिलाफ एयरसेल मैक्सिस मामले में निचली अदालत नहीं लेगी एक्शन, दिल्ली हाईकोर्ट ने ईडी को जारी किया नोटिस। दिल्ली हाईकोर्ट ने पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम के खिलाफ एयरसेल मैक्सिस मामले को लेकर सुनवाई की। कोर्ट ने निचली अदालत को आदेश दिया कि वह चिदम्बरम के खिलाफ एक्शन न ले। कोर्ट ने ईडी को भी नोटिस जारी करते हुए चिदम्बरम की याचिका पर जवाब मांगा है। दरअसल चिदम्बरम ने हाईकोर्ट में एयरसेल मैक्सिस मामले को लेकर दायर आरोप पत्र पर संज्ञान लेने के निचली अदालत के आदेश को चुनौती दी थी। बीपी के मरीजों के लिए आई खुशखबरी, दो दवाइयों के कॉम्बिनेशन से डॉक्टरों ने बनाई नई दवा जो मौजूदा दवाइयों से पाँच फीसदी ज्यादा कारगर। दुनिया भर में ब्लड प्रेशर की समस्या तेजी से बढ़ रही है। बड़े से लेकर बुजुर्ग इसकी जद में है।
भारत में तो तीन करोड़ से ज्यादा हाई बीपी के मरीज हैं। हालांकि एम्स की नई स्टडी में बीपी कंट्रोल का एक नया रास्ता निकाला गया है। स्टडी में दो दवाइयों के कॉम्बिनेशन से एक सिंगल डोज तैयार की गई है। स्टडी में दावा किया गया है कि ये मौजूदा दवाइयों से पांच गुना ज्यादा प्रभावशाली है। वहीं रिसर्च के मुताबिक सिंगल पिल से सत्तर फीसदी मरीजों में बीपी कंट्रोल करने में सफलता मिली है। दिल्ली में वायु प्रदूषण का कहर राजस्थान पहुंचा, कई जिलों में हुई स्कूलों की छुट्टी। बीकानेर, खैरथल और करौली में 300 के पार पहुंचा एक्यूआई। दिल्ली की जहरीली हवा का रुख अब राजस्थान की तरफ हो गया है। बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए राजस्थान के कई जिलों में सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में छुट्टी कर दी गई है। तेईस नवंबर तक पहली से पांचवी कक्षा तक के बच्चों को स्कूल नहीं भेजा जाएगा। इधर उत्तर भारत में हुई पिछले दिनों बर्फबारी के बाद हवा ने राजस्थान में सर्दी बढ़ा दी है। रात और दिन में कई शहरों का तापमान औसत से भी नीचे आ गया है, जिससे सुबह शाम ठिठुरन बढ़ने लगी है। उनहत्तर पायदानों की लंबी छलांग और तिलक वर्मा पर आईसीसी मेहरबान, हार्दिक बने number one T twenty allrounder. ICC ने क्रिकेटर्स की लेटेस्ट रैंकिंग्स जारी कर दी है, जिसमें भारतीय खिलाड़ियों ने धूम मचा दी है। स्टार क्रिकेटर हार्दिक पांड्या को नया number number one T twenty allrounder चुना गया है। वहीं साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज में बैक टू बैक दो शतक ठोकने वाले युवा बल्लेबाज तिलक वर्मा ने बल्लेबाज की रैंकिंग में उनहत्तर स्थानों की लंबी छलांग लगाते हुए तीसरा स्थान हासिल कर लिया है। इतना ही नहीं, गेंद से कमाल दिखाने वाले स्पिनर वरुण चक्रवर्ती और बल्लेबाज संजू सैमसन को भी फायदा हुआ है। हरियाणा में film the Sabarmati report tax free, CM Saini ने किया ऐलान, कहा कि इतिहास के शर्मनाक घटना फिल्म में दिखाई गई सच्चाई। हरियाणा में film the Sabarmati report tax free होगी। मुख्यमंत्री नायब सैनी ने चंडीगढ़ में फिल्म देखने के बाद इसकी घोषणा की। उन्होंने कहा कि यह फिल्म 27 फरवरी 2002 को गोधरा में हुए साबरमती एक्सप्रेस ट्रेन हादसे पर आधारित है। यह फिल्म हमारे हालिया इतिहास की सबसे शर्मनाक घटनाओं में से एक महत्वपूर्ण सच्चाई को दर्शाती है। फिल्म निर्माताओं ने इस मुद्दे को बहुत ही संवेदनशीलता और गरिमा के साथ पेश किया है। बाईस ग्रैंड स्लैम चैंपियन नडाल का टेनिस से संन्यास, होम ग्राउंड में आखिरी मैच खेला, कहा कि छोटे गांव के अच्छे इंसान को याद रखना। ग्रैंड स्लैम जीतने वाले स्पेन के राफेल नडाल ने टेनिस से संन्यास ले लिया है। अड़तीस साल के नडाल ने अपने होम ग्राउंड मलागा से डेविस कप में कैरियर का आखिरी मुकाबला खेला। हालांकि वे इसे हार गए। नडाल अपने संन्यास के सम्मान में आयोजित समारोह में कई लोगों को श्रेय दिया। उन्होंने अपने चाचा टोनी नडाल का नाम लिया। टोनी ने नडाल को टेनिस खेलने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने नडाल को ट्रेनिंग भी दी। राजनीतिक पार्टियों में सबसे ईमानदार पार्टी कौन सी है? अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।